हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra Trading में। टेस्ट मिस्टर हम लोग जिस कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में metal स्टॉक होने वाला है। नेशनल एल्यूमिनियम पे पर्टिकुलरली बात करेंगे इस वीडियो में, क्यों गिरावट बनी हुई है लगातार metal स्टॉक में हमको देखने को मिल रहा है, वो सारी चीजों का चर्चा करेंगे। ऑलरेडी हम लोगों ने बहुत बार डिस्कस किया है उस पॉइंट को, तो क्या लेटेस्ट है इसमें बताने के लिए वो सारी चीजें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और अभी जो गिरावट बनी हुई है वो कहां तक और गिर सकता है, वो सारी चीजें इस वीडियो में हम लोग समझेंगे। मेरे साथ वीडियो में बनी रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें, जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं news, dividend announcement, quarterly earning results के लिए। वहां पे हम लोगों के दो चैनल हैं, एक शेयर मार्केट से रिलेटेड, एक क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड। दोनों का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। थर्ड चैनल की बात हो रही थी फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग को लेके, पर अभी उस पर रोक लगी पड़ी है, तो उसका अभी हम लोग ऐसा स्टार्टिंग में डायरेक्ट उसको पब्लिक नहीं करने वाले हैं, क्योंकि वहां पे डायरेक्ट कॉल होती है और उसमें चीज़ें समझा के ही लोगों को बताया जा सकता है कि इस प्राइस पे खरीदो, अगर इस प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे होता है तो एवरेज करना है, क्या करना है, वो सारी चीज़ें होती हैं। तो इस वजह से उन सारी चीज़ों की हम लोग एक बार सोच रहे हैं कि किस तरीके से किया जाए कि लोगों को भी समझ में आए, क्योंकि हर कोई चैट देख के, मैसेज देख के इन इन्वेस्टमेंट की तरफ जाने वाला है, तो वो थोड़ा रिस्की हो जाता है इस वजह से। तो ये सारी चीज़ों पे काम चल रहा है। बाकी आप यहाँ पे भी ज्वाइन कर सकते हैं और टेलीग्राम पे भी पहले चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं जो शेयर मार्केट से रिलेटेड है। वहाँ पे भी आप लोगों को 150 में आपके जो भी स्टॉक में आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है 30 डेज के लिए, आपको उसमें किसी में डाउट आता है या इन्वेस्टमेंट रिलेटेड कुछ भी पूछना है तो वो सारी चीज़ें आप पूछ सकते हैं और वहाँ पे भी आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ पे भी आप मेंबरशिप ले सकते हैं और कम्युनिटी पोस्ट में या कमेंट बॉक्स में हमारे काम को भी सपोर्ट करिए ताकि ये और आगे जा सके। और काफ़ी टाइम से दोस्तों आप लोगों को दिख रहा होगा, क्योंकि मेरे को खुद टाइम नहीं मिल रहा है और मार्केट भी एक तरीके से सभी लोगों की बैंड बजा रखी है। इस टाइम पे सभी लोग बस होल्ड किए हुए हैं और मार्केट को देख रहे हैं। पैसे आ रहे हैं तो जो उनकी अच्छी कंपनियां हैं जिसमें उन लोगों ने काफी लंबे टाइम से निवेश करते हुए आ रहे हैं, उसमें बस और निवेश कर रहे हैं क्योंकि उनको काफी अच्छे प्राइस पे इस टाइम पे शेयर देखने को मिल रहा है। बाकी तो और कोई भी कॉल इस टाइम पे निकल के नहीं आ रही है कि अभी खरीदो, 2-3 हफ्ते में हमको इतना अच्छा रिटर्न मिलने वाला है। वो चीज अभी नहीं होती हुई दिखाई दे रही है मार्केट में, क्योंकि 15,300 का जो निफ्टी 50 का ब्रेकआउट था वो भी हम लोगों को देखने को मिला और उसके बाद जितने भी metal स्टॉक थे सभी अपनी एक तरीके से साइन लूज करते हुए, जो साइन आती थी metal स्टॉक की चमक थी वो सब वो अभी इस टाइम पे लूज कर दिए हैं और काफ़ी ज़्यादा हमको डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। तो अभी फिलहाल इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे नेशनल एल्युमिनियम में क्या इस कंपनी में दिक्कत है, तो उस चीज़ को सबसे पहले वो डाउट क्लियर करता हूं मैं आपका। तो अभी देखिए दोस्तों, ये शेयर जो है वो सेवेंटी रुपीज़ फिफ्टी फाइव पैसे के अराउंड ट्रेड कर रहा है। 9 सितंबर को इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट आएंगे एफ आई ट्वेंटी थ्री के, तो उसमें टाइम है। अर्निंग पर शेयर इसकी बेहतरीन है, अच्छी मार्केट कैपिटल है, डिविडेंड यील्ड भी हमको अच्छा देखने को मिलता है। प्राइस अर्निंग रेशियो को देख के लगता है कि बहुत ज़्यादा शेयर इस टाइम पे अंडर वैल्यू परफॉर्म कर रहा है, क्योंकि प्राइस अर्निंग रेशियो हमको 4.7 का देखने को मिलता है, एल्युमिनियम में आ जाता है, मतलब metal फील्ड में। और metal फील्ड में आप लोगों को जैसा कि पता होगा कि सरकार ने जो नॉर्मल निवेशक की बात नहीं कर रहा हूं, जो नॉर्मल पब्लिक है जो एल्युमिनियम के प्रोडक्ट खरीदती है, उनके लिए थोड़ा रियायत हो, उनके प्राइस में थोड़ा कमी आए, उस वजह से काफ़ी चीज़ों में गवर्नमेंट ने खुद ही, आपको पता होगा एक महीना हो चुका है उस चीज़ को कि काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे रियायत बरतती है, जिसकी वजह से सारे ही जितने भी metal इंडेक्स 20% गिरा है। और उसके बाद जो टाटा स्टील है, चाहे वो सेल है, जेएसडब्ल्यू स्टील है, एनएमडीसी है, जेएसपीएल है, NALCO हो गया, NALCO हम लोग नेशनल एल्युमिनियम को ही काउंट करते हैं। तो एक तो इसका कोड भी है, इसीलिए बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि NALCO भी तो एक कंपनी है। तो NALCO मतलब नेशनल एल्युमिनियम पे हम लोग बात कर रहे हैं, क्योंकि नेशनल एल्युमिनियम का पहले नाम NALCO ही होता था। और इसी तरीके से और भी metal के स्टॉक हम लोगों को गिरते हुए दिखाई दिए। तो मेन कारण दोस्तों इसका जो इन्फ्लेशन इनपुट कॉस्ट है वो है, और ऊपर से जो गवर्नमेंट ने चेंजेस किए थे, क्या चेंजेस किए थे आप लोगों को याद नहीं है तो मैं एक बार आपको रिफ्रेश करता हूं कि गवर्नमेंट ने बताया था कि जो एक्सपोर्ट ड्यूटी होती है metal पे, वो इन्होंने गवर्नमेंट ने इम्पोज कर दिया था। तो इस वजह से हमको शार्प करेक्शन देखने को मिलता है, क्योंकि ये जो इसका इफेक्ट तो पड़ना ही था स्टील प्रोडक्ट्स पे, और हम लोगों को साफ-साफ उसका इफेक्ट देखने को मिलता है। इसी वजह से बहुत सारे जो ब्रोकर हैं बड़े-बड़े, वो लोग क्या बता रहे हैं शेयर के लिए कि आप इसको जो है अभी या तो आप इसका सेल कर दीजिए और टारगेट प्राइस कम का लेके चलिए। कुछ लोग अभी भी इसमें बुलिश हैं कि आप अभी बाई करिए और लंबे समय के लिए रख के चलिए, तो हम लोगों को 107 105 का टारगेट मिल जाएगा। देखिए 3 हफ्ते पहले की ये कॉल थी और जिन लोगों ने भी बाई कर रखा था इस टाइम पे, देखिए इसीलिए हमेशा हर कोई ब्रोकर आपको जो कॉल देता है, किसी को भी देखिए दोस्तों ये चीज आप हमेशा जान के रखिए, चाहे कितना भी बड़ा ब्रोकर हो चाहे कुछ भी हो, उसको फ्यूचर का नहीं पता है, जैसे किसी को भी नहीं पता होता है। अब जैसे कि हम लोगों ने इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट देखे थे, हम लोगों को रिजल्ट कैसे दिखे थे, अच्छे थे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, हमने जब इसका रिजल्ट डिस्कस किया था दोस्तों, तो हम लोगों को रिजल्ट में 23% की बढ़ोतरी थी क्वार्टर थ्री से क्वार्टर फोर में। तो यहां से हर किसी ने क्या प्रेडिक्ट किया था कि आने वाले जो 3 महीने होने वाले हैं वहां पे अच्छा ही परफॉर्म करेगा, पर इसके पे गंदी तरीके से लात पड़ी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि गवर्नमेंट ने अपनी चीज़ों में चेंजेस कर दिए। अब गवर्नमेंट ने जैसे एक्सपोर्ट ड्यूटी इम्पोज कर दी इन पे, उसके बाद इन्फ्लेशन इनपुट आपको दिख ही रहा होगा, इन सारी चीज़ों को इफेक्ट कर ही रहा है मार्केट को। तो वो सारी चीज़ें लगातार इन शेयरों के जो अच्छे के लिए तो हुई नहीं, सारी चीज़ों पे इफेक्ट पड़ा और उस वजह से आपको देखने को मिल रहा होगा कि इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा आपको ये जो शेयर हैं डाउन आते हुए दिखाई देंगे। और मेन रूप से मैं आपको एक चीज़ और नोटिस कराना चाहूँगा दोस्तों कि सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं है कि metal में ही हमको गिरावट देखने को मिल रही है, और भी सेक्टर के स्टॉक्स जो हैं वो भी बहुत बुरी तरीके से गिर रहे हैं, जबकि फाइनेंशियली फंडामेंटली बहुत बेहतरीन अपने प्रदर्शन दिखाया है इन्होंने। ईयर वाइज देखिए चाहे क्वार्टरली वाइज, मतलब तिमाही वाइज देखिए, तो इस वजह से फाइनेंशियली दिक्कत नहीं है। तो सुझाव क्या रहेगा कि सर हमने मान लिया कि सारी चीजें अच्छी हैं, कंडीशन अच्छी है, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं दिख रही है, तो पर ये स्टॉक तो गिर रहे हैं और जब भी हम लोग अपना पोर्टफोलियो देख रहे हैं तो हमको दिक्कत दे रहे हैं ये, तो क्या करना चाहिए उसके लिए? तो उसके लिए जो सिंपल सी दोस्तों एक चीज है, या तो अगर आपकी, क्योंकि अभी इस टाइम पे मैं मान के चलूंगा कि जो जिन लोगों ने भी मतलब पिछले छह महीने में खरीदा है वो इस टाइम पे लॉस में ही दिख रहे होंगे, क्योंकि बहुत ज्यादा इस टाइम पे शेयर नीचे ट्रेड कर रहा है। तो आपको यही सुझाव रहेगा कि आप और क्वांटिटी ऐड कर लें, मतलब आपने क्या करना है कि सिक्सटी फोर रुपीज सिक्सटी रुपीज के अराउंड अगर आप और शेयर बाई कर लेते हैं तो आपने जो ऊपर पे खरीद रखा है वो थोड़ा एवरेज हो जाएगा, उसका जो फिर एवरेज करके आप अगर पचहत्तर तक ला लेते हैं, क्योंकि अब इसमें हमको होल्ड ही करना है दोस्तों। और ये जो टेम्पररी इम्पोज ड्यूटी इम्पोज लगाया है ये धीरे धीरे देखिएगा कंपनी को अभी स्टार्टिंग में इफेक्ट कर रहा है, क्योंकि कंपनी उसके मजे ले रही थी क्योंकि ऐसा कुछ था नहीं, पर धीरे धीरे इससे उभर जाती हैं कंपनियां। और ये जो इफेक्ट है अगर कंपनी ने मतलब गवर्नमेंट ने हटा लिया तो अच्छी बात है, अगर गवर्नमेंट ने नहीं हटाया फिर भी ये लोग उससे उभर जाएंगे टाइम के साथ। तो फिलहाल जो ये गिरावट है इसमें आप लोगों को भी देखने को मिलेगा कि लगातार लोग सेल कर रहे हैं, जो काफी लोग लॉस पे बुक कर रहे हैं। तो इतनी ज्यादा गिरावट के बाद अगर आप इसमें बन के चलते हैं दोस्तों तो मेन रूप से आपको आने वाले टाइम में रिटर्न मिलने वाला है। अब क्यों ऐसा कह रहा हूं मैं, क्योंकि देखिए इसका सिक्सटी फाइव रुपीज फोर्टी पैसे जो है फिफ्टी टू वीक लो है और हाई आप देखेंगे तो वन थर्टी थ्री है। इस टाइम पे अपने लो के पास शेयर आपको लगभग हर metal स्टॉक देखने को मिल जाएगा। तो इसका ये मतलब नहीं है ना कि सभी कंपनियां सर किसी ना किसी वजह से मतलब अपने मेन किसी अपने पर्सनल कारण की वजह से गिर रही हैं, क्योंकि सभी आपको टाटा, चाहे टाटा स्टील की ही बात कर ले हम दोस्तों, वो भी शेयर बहुत ज्यादा गिरा है। और जो लिए थे वो लोग देख के इसका प्राइस हैरान हो गए थे कि ये क्या हो गया, बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हुए। इस टाइम पे देखिए अभी आपको देखने को मिलेगा कि 861 पे ट्रेड कर रहा है, तो बहुत ज़्यादा गिरावट रही है। और अभी कुछ टाइम पहले ही देखिए 1300 से ऊपर था, तो ये सिर्फ इसी वजह से है क्योंकि एक्सपोर्ट ड्यूटी जो इन पे उस इम्पोज हुई है उसकी वजह से इन सभी की जो कंपनियों की बैंड बजी है वो हम लोगों को देखने को मिल रही है। तो इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है, शेयर में बने रहिए और होल्ड करेंगे तो जरूर से इसमें रिटर्न मिलेगा और आपको लॉस बुक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर ये दोस्तों सिक्सटी फोर रुपीज सिक्सटी फाइव पैसे के सपोर्ट को भी ब्रेक करता है तो उसके बाद हम लोग जो सपोर्ट लेके चलने वाले हैं वो हमको देखने को मिलता है फिफ्टी सिक्स रुपीज पे, और ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होगा। होपफुली इस, इससे बिलो ना जाए शेयर और इसी से रिवर्स ले ले या यहीं पे बन जाए, टिक जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। यही टोटल अपडेट हो जाएगा नेशनल एल्यूमिनियम पे, metal स्टॉक पे खास करके। Thanks for watching video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट टाइम के साथ।